Hey guys, welcome to my channel तो guys, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे अपने घुटने के, अपनी कोनी के, अपनी गल्ले के और अपनी फिंगर के काले पन को एक दिन में कैसे दूर कर सकते हैं तो इसको करने के लिए हमको एक remedy बनाने की ज़रूरत है तो अब देखते हैं कि remedy में हमें क्या-क्या चीज की ज़रूरत है तो guys, remedy में हमको जो चीज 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 चीज़ेंगे वो है नीमबू, हल्दी और बेकिंग सूड़ा और इसके साथ साथ कोल गेट तो अब हम इन तीनों चारों च करके एक remedy बनाएंगे तो guys, अब हम लोग रेमेडी बनाना शुरू करते हैं तो रेमेडी बनाने लिए में सबसे पहले चाहिए हल्दी एक चिटकी और सेकेंड चीज चाहिए हमें बेकिंग सूड़ा ध्यान रहे कि यह खाने वाला ही है तो अब हम इसमें थोड़ा सा कोलगेड मिक्स करेंगे अब देख चकते हैं किती कॉंटिटी में हाई है चौथी चीज है लेवन जो हम लोग आभा चममच डालेंगे अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं तो गाइस हमारी रेमेडी तयार हो चुकी है अब मैं इसे आपको अपलाई करके दिखाती हूं तो गाइस आप इस गर्दन के कालेपन को देख सकते हैं अब मैं इसमें वो रेमेडी अपलाई करूंगी और आपको दिखाऊंगी तो गाइस अब मैं इसे गले पे अपलाई करने जा रही हूं तो गाईज आप लोग देख सकते होंगे मैंने इसे अपलाई कर दिया है तो गाईज मैंने रेमेडी अपलाई कर दिया है और इसे अपलाई करने के बाद आपको 10 मिनिट वेट करना होगा तो चले 10 मिनिट बाद मिलते हैं तो गाइज 10 मिनट हो चुके हैं अब मैं इस रेमेडी को रिमॉफ कर दूँगी तो गाइज मैंने रेमेडी रिमॉफ कर दी है और आप लोग देख सकते हो कि यहां का जो काला पंथा वो गायव हो चुका है आप सब ध्यान से देखो यहां का जितना भी काला पंथा यह सब गायव हो चुका है तो गाइज अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना बोले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे थैंक्यू बाइज